हेलो नमस्ते दोस्तों, Anirudh Academy में आपका स्वागत है। जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जिसने पहले के video नहीं देखे हैं वो देख लीजिए। मैंने playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो हम 1500 से 1000 बीसी जो अर्ली वैदिक एज है उस, उसी टाइम के बारे में बात कर रहे हैं। ये इकोनॉमिक कंडीशन कैसी हुआ करती थी। यहाँ पर ज़्यादातर लोग पशुपालन पर काम करते थे और उत्तर भारत में स्थायी रूप से बसने के बाद इन्होंने कृषि शुरू कर दी थी, क्योंकि इसका मुख्य कारण यह था 1000 बीसी के बाद में जब लोग चले गए थे गंगा वाले एरिया में, वहाँ पर स्थायी घर बनाना चालू कर दिया था और कृषि करना भी शुरू कर दिया था। यहाँ पर बड़े रथ और हल का उत्पादन किया करते थे और श्रमिकों द्वारा तांबे, कांसे और लोहे के विभिन्न प्रकार के यंत्र बनाए गए थे। यहाँ पर कताई, कताई और बुनाई एक महत्वपूर्ण व्यवसाय हुआ करता था, सूती और ऊनी वस्त्रों का। यहाँ पर सुनारों ने गहने बनाए और को कुम्हार अपने घरेलू काम के लिए विभिन्न प्रकार के बर्तन बनाया करता था। यहाँ पर दोस्तों व्यापार के लिए वस्तु विनिमय प्रणाली का उपयोग हुआ करता था, लेकिन बड़े लेन देन के लिए निष्क नाम की करेंसी का यूज ये लोग किया करते थे। ये एग्जाम में पूछ लेते हैं। तो उस टाइम की करेंसी को क्या कहा गया? निष्क नाम की करेंसी। कॉइन्स हैं जो उस टाइम पर बनाए गए और नदियाँ भी ट्रांसपोर्टेशन के लिए काम में लेना चालू कर दिया था इन्होंने। अब दोस्तों हम ऋग्वैदिक काल में religion की बात करें तो दोस्तों भगवान के बदले भक्त के साथ, देखिए इंडस वैली के टाइम पर ये लोग मूर्ति पूजा किया करते थे, लेकिन जब ये लोग अर्ली वैदिक एज में आए तो इन्होंने नेचर की पूजा करना स्टार्ट कर दिया था। और आपने देखा है कि ऋग्वेद के अंदर श्लोक दिए गए हैं, पृथ्वी को, अग्नि को, वायु को, वर्षा को, इन सबको गॉड बना के पूजा की गई थी। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण देवता इंद्र माने गए थे और अग्नि भी था और फीमेल गॉड भी थी अदिति और उषा, इन सब की पूजा की गई और साथ में नेचर की भी पूजा की गई। और दोस्तों उस ज़माने पर कोई टेम्पल नहीं थे और ना ही कोई मूर्ति पूजा हुआ करती थी। और ये लोग पुरस्कारों के लिए देवताओं से प्रेयर या करते थे।
ये लोग धार्मिक भाव के लिए पूजा नहीं किया करते थे। बस इन, इन इनका काम ये था कि हमारी गाय है वो ज़्यादा दूध दे दे, बीमार हो गई है तो सही हो जाए, बारिश हो जाए तो अच्छी खेती हो जाए और हमें थोड़ा सा पैसा कमा लें। बस ये इन्हीं कारणों की वजह से प्रेयर किया करते थे। इनका धार्मिक भाव कुछ भी नहीं हुआ कर हुआ करता था। अब दोस्तों वहाँ पर टेंपल के कोई एविडेंस भी नहीं मिले हैं। और ऋग्वैदिक काल में इंद्र को ढाई सौ और अग्नि को दो सौ श्लोक दिए गए हैं। अदिति और उषा भी को भी दिए गए हैं। गाय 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 को सबसे पवित्र माना गया है क्योंकि गाय दूध दिया करती थी और मीडियम और एक्सचेंज भी थी। लोग खरीदते थे और बेचते थे जो उनके पास हुआ करती थी। और पॉइंट्स थे निष्क नाम के, और घोड़े बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने लगे थे। और शादियाँ जो थी वो एक ही हुआ करती थी, लेकिन जो राज राजा महाराजा हैं वो दो या तीन शादी किया करते थे। चाइल्ड मैरिज के कोई एग्जाम्पल नहीं मिले। और यहाँ पर अनमैरिड वुमेन को अमाजू कहते थे। और जो गायत्री मंत्र है वो सूर्य को समर्पित है, जो ऋग्वेद के तीसरे मंडल में अंकित है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने आज ऋग्वैदिक काल के धार्मिक और आर्थिक कंडीशन के बारे में पढ़ा। या दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।